Everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो कल मैंने आपको Causes of accidents के बारे में बताया था। आज फिर से मैं आपको causes of accident part two बता रही हूँ। मतलब इसमें जो बेसिक मतलब मेनली पॉइंट्स क्या हैं उनके बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो जो बेसिक पॉइंट्स होते हैं जिनकी वजह से Causes of accident जो हैं क्रिएट होते हैं, उनके बारे में मैं आपको बताऊंगी आज। देखिए, ये सारी चीज़ें तो हमने देखी कि इस वजह से accidents हो जाते हैं कि हम क्लियर केयरफुल नहीं रहते हैं, हैज़ार्ड्स जो रहते हैं उनसे इंट्रोड्यूस नहीं रहते हैं, इस वजह से हैज़ार्ड्स होते हैं, accidents होते हैं, ठीक है। अब हमें ये ध्यान रखना है कि क्या पॉइंट्स हैं जो ऑब्ज़र्व किया गया कि Causes of accidents क्या होता है, उसमें जो पॉइंट्स निकल के आए उनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। क्या होता है ना, जब Causes of accidents क्रिएट हुए तो एक ऑब्जर्वेशन किया गया कि ऐसी क्या-क्या चीज़ें सामने आती हैं जिनकी वजह से ये accidents क्रिएट होते हैं, तो उन सब के बारे में मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। हाउ डू एक्सीडेंट अकर, सबसे पहले बात करेंगे तो क्या होता है ये एक्सीडेंट इंजरी होने वाले और विदाउट इंजरी वाले कब अकर होते हैं, कब उत्पन्न होते हैं? तभी होते हैं जब हम उसमें एक टाइम और स्पेस का वेरिएशन आता है, या तो हमारा ध्यान भटकता है या हमारी नज़रें चूकती हैं, ऐसी चीज़ें होने से ये क्या है, एक्सीडेंट क्रिएट होता है, ठीक है। ये कोइंसिडेंस होता है, हो सकता है ये जो एक्सीडेंट है आपको इसमें कोई हार्म ना हो और हो सकता है एक एक्सीडेंट हो जाए, ठीक है। तो हाउ डू एक्सीडेंट अकर्स, तो यही है आपकी थोड़ी सी केयरलेसनेस ऐसे accidents क्रिएट करता है, ठीक है। तो इसमें यही बताया गया है कि जो भी accidents होते हैं, जितने भी accidents होते हैं वो इस तरीके से क्रिएट होते हैं। तो सबसे पहला पहला पॉइंट जो अगर हम देखें तो क्या है, टेकिंग शॉर्टकट्स। शॉर्टकट्स लेने से सबसे ज़्यादा एक्सीडेंट होते हैं, एवरी डे ये देखने को मिलते हैं। क्या होता है, अपने काम को जल्दी जल्दी करना, ठीक है, सेफ्टी पर ध्यान ना देना, शॉर्टकट्स लेना, क्योंकि सेफ्टी पर अगर ध्यान देंगे तो शॉर्टकट तो क्रिएट नहीं कर पाएंगे, शॉर्टकट वो अप्लाई कर ही नहीं पाएंगे। तो क्या करना, शॉर्टकट्स लेना, सेफ्टी को हटा देना, रिड्यूस सेफ्टी और शॉर्टकट्स बना लेना, अपने काम को करने के लिए जल्दबाजी करना और क्या करना, खुद को चोट लगा लेना, ठीक है। टेकिंग शॉर्टकट्स मेन पॉइंट है, ज़्यादातर ऐसा होता है तभी accidents जो हैं वो क्रिएट होते हैं। सेकंड जो पॉइंट देखा गया है वो है इनकम्प्लीट इंस्ट्रक्शंस, ठीक है। इनकम्प्लीट इंस्ट्रक्शन क्या बता रहा है इसमें कि आपको जैसे मान लीजिए आपको एक डायरेक्शन दिया गया, इस काम को आपको ऐसे ऐसे करना है, पर आपने डायरेक्शन सुना पर इनकम्प्लीट सुना और उसी तरीके से आपने उसको अप्लाई किया, तो ये भी एक्सीडेंट का एक रीज़न है, ठीक है। जब भी हम अपनी जॉब सेफली करना चाहते हैं तो या तो हमें पूरे इंस्ट्रक्शन पता होना चाहिए, पर अगर हमें पूरे इंस्ट्रक्शन नहीं पता है, हम पूछने, आपको सामने वाले ने एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। अब आप क्या होगे, आपकी ट्रेनिंग चल रही है मान लीजिए, आपको सामने वाले ने सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया कि अगर आप ऐसे करोगे काम तो ये इस तरीके से आपको सेफ्टी मेंटेन रखनी है। अब क्या होगा, आपको हो सकता है इनके समझ नहीं आया तो आप डोंट बी शाय, मतलब आपको शर्मना नहीं चाहिए, शर्म नहीं आनी चाहिए, आपको दोबारा उनसे पूछ लेना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या हुआ, एक्सप्लेनेशन जब चल रहा हो, इस किसी भी सेफ्टी प्रिकॉशंस का एक्सप्लेनेशन चल रहा हो, प्रोसीजर का एक्सप्लेनेशन चल रहा हो, तो आपको केयरफुल रहना है और पूरी इन्फॉर्मेशन लेनी है, क्योंकि इनकम्प्लीट इंस्ट्रक्शन जो है वो आपकी जॉब सेफ्टी में कहीं ना कहीं कॉज ऑफ एक्सीडेंट बन सकते हैं। थर्ड जो रीज़न सामने से देखा गया है वो है पुअर हाउस कीपिंग, साफ़ सफाई ना रखना, ठीक है, कुछ भी चीज़ मैनेज नहीं करना। मान लीजिए आपके यहाँ प्रोफेशनल वॉक डाउन हुआ है, ठीक है, वर्क साइट पे, अब आपके यहाँ प्रॉपर हाउस कीपिंग नहीं है, तो ये बहुत अच्छे से शो करेगा कि आपके यहाँ की क्वालिटी प्रोडक्शन जो भी हैं वो सेफ़ नहीं है, अच्छा नहीं है क्वालिटी आपके इंडस्ट्री का, तो ये सारी चीज़ें इससे दिखती हैं, ठीक है। और पुअर हाउस कीपिंग क्या है, हैजार्ड्स का एक ज़रिया है बनने का, खतरा वहाँ बहुत ज़्यादा बनेगा। तो गुड हाउस कीपिंग जो है वो आपको प्राइड, मतलब आपको प्राउड फील तो कराएगी ही, साथ ही आपकी इंडस्ट्री को, आपके वर्क प्लेस को सेफ भी रखेगी। तो सबसे ज़्यादा ये चीज़ भी देखी गई है कि पुअर हाउस कीपिंग जब हम रखते हैं तो इस तरीके की चीज़ें भी सामने आती हैं, ठीक है। तो हाउस कीपिंग रखना बहुत ज़रूरी है। अब आप ही देख लीजिए, आपका घर है, अगर वहाँ आप अच्छे से साफ़ सफाई नहीं रखते हैं तो क्या शो करेगा, वो यही शो करेगा ना ये इंसान गंदगी से रहता है। सेम यही चीज़ें इंडस्ट्री में भी इम्प्लीमेंट करती हैं, वहाँ हैजार्ड्स भी बनते हैं पुअर हाउस कीपिंग से, वहाँ accidents भी हो सकते हैं पुअर हाउस कीपिंग से। वहाँ जो क्लाइंट या मैनेजर विजिट पर आया है, प्रोफेशनल वॉक के लिए आया है, तो वो वर्क साइट पर आपकी इम्प्रेशन दिखाएगा कि कैसे इम्प्रेशन इस पर पड़ रहा है, ठीक है। तो प्रोडक्शन के साथ साथ आपको अगर अपनी सेफ्टी पर भी ध्यान देना है तो आपको हाउस कीपिंग जो है वो प्रॉपर रखनी होगी। कोई भी उसमें ऐसा ना हो हाउस कीपिंग करते वक्त आप कोई भी ऐसी चीज़ें यूज़ करें या उसको ऐसे ही रखा छोड़ दें, मतलब ये ना करें कि कल के लिए काम टाल दें। हाउस कीपिंग तुरंत होनी चाहिए, कोई भी वर्क चल रहा है तुरंत हाउस कीपिंग उसकी हो जानी चाहिए। ये देखिए, ये पिक्चर भी शो कर रहा है, ये देखिए वर्क चल रहा है और यहाँ हाउस कीपिंग किस तरीके से हो सकता है इन्हीं में से कोई एक गिर जाए, ठीक है। तो यही चीज़ें ध्यान रखनी है। देखिए किस तरीके से पूरा सामान बिखरा पड़ा हुआ है, अनसेफ सिचुएशन ये क्रिएट कर रहा है, कुछ भी हो सकता है यहाँ पे। तो इस तरीके से हमें ध्यान रखना है कि हम जहाँ वर्क कर रहे हैं वो सेफ रहे, ठीक है। और सेफ कैसे रहेगा, अगर हम हाउस कीपिंग अच्छे से रखते हैं तो हम सेफ रख सकते हैं, ठीक है। तो हमने तीन पॉइंट सामने हमारे ये आए हैं मेन, शॉर्टकट्स नहीं लेना है, हाउस कीपिंग प्रॉपरली रखनी है और जो भी इंस्ट्रक्शन है वो कभी इनकम्प्लीट ना सुने, इन्फॉर्मेशन आपको फुल होनी चाहिए, नहीं तो आपको दोबारा पूछ लेना चाहिए, ठीक है। ये तीन चीज़ें आपके होने वाले कॉज ऑफ accidents पे बहुत इफेक्ट डालती हैं। इन तीनों में अगर आप अच्छा कर लेते हैं, ये तीनों चीज़ें अगर सुधार कर लेते हैं अपने वर्क प्लेस पे, आप सेफ्टी मेंटेन रख सकते हैं, कॉजेज़ ऑफ accidents हटा सकते हैं, एलिमिनेट कर सकते हैं अपने वर्क प्लेस से, और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे कि आपकी इंडस्ट्री की, आपकी वर्क प्लेस की क्वालिटी इंक्रीज़ होगी, प्रोडक्शन इंक्रीज़ होगा, उसकी इमेज बढ़ेगी, इम्प्रेशन अच्छा पड़ेगा अगर कोई भी प्रोफेशनली क्लाइंट वॉक डाउन होती है तो। तो ये सारी चीज़ें अगर आप रेगुलरली यूज़ करते हैं, रेगुलरली इम्प्लीमेंट करते हैं अपने वर्क प्लेस पे और ध्यान रखते हैं, केयरफुली ये सारी चीज़ें करते हैं, तो आप बहुत हद तक अपने वर्क प्लेस को सेफ रख सकते हैं। ठीक है, तो ये क्या था Causes of accidents में जो ऑब्जर्वेशन की गई कि आपके क्या मेन रीजंस ऐसे हैं, तो ये तीन टॉप मोस्ट रीजंस हैं जिनकी वजह से ये सारे Causes of accidents क्या है सामने आते हैं। तो आज मैंने आपको इन्हीं के बारे में एक्सप्लेन किया। Causes of accidents मैंने आपको समझाया था एक बार और, तो आज मैंने इसका जो मेन रीजंस हैं क्या क्या हैं वो उनके बारे में बताया। So thank you.